राधा वल्लव स्रीहरिवंस राधा राधा मत्रों भगवान भोलनाद आप लोगों पर काफे परसन्नों हो चुके हैं और भगवान भोलनाद परसन्नों होने की कारण आप लोगों के जीवर्ण की सभी परिकार की कष्टे समस्यायन दुखतकलिपियों जो भी आप लोगों के जीवर में परसानिया हैं, जो भी आप लोगों के जीवर में धंदोलत से जुड़ी आर्थिक तंग्या हैं, उन सभी को अब दूर करने बारे हैं। मित्रों, अगर आप भगवान भोलिनात पर सच्ची सर्धा रखते हैं, उनकी आप पूजा उपास न करते हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और सच्ची सर्धा के साथ कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव और वस्ते लिखेगा। मित्रों, जैसा कि आप सभी को पता है कि भगवान भोलिनात बहुत ही भोले हैं। मित्रों, वीडियो में बताई गई सारी जानकारियां, एक एक बात आपको पूरे गौर से सुननी है और समझनी है, तभी आप अपने जीवर में इसलाव की प्राफ्ति कर सकोगे, भगवान भुरिनात को परसन्न कर सकोगे, और भगवान भुरिनात की किर्पाद्रिष्टी आप लोगों पर बनी रहेगे और आप लोगों के जीवर में भरपूर मात्रा में धन और लाव इज़त मान परतिष्टा की पुराफ्ति होंगे, इसलिए आप लोगों से अनुरोद करेंगे, कि आप मेरे लिए नहीं बलकि अपने लिए इस वीडियो को पूरा कंटिन्यू एक एक बात को गौर से सुनकर पूरा जरूर देखें, और उसे पहले वीडियो को लाइक करके चेनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें, ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सकें, और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें, मत्रों आप लोगों का आने वाला समय पास रहने वाला है, वो कहते हैं न, मनुस्य के जीवन में दुख और सुख लगातार आते जाते रहते हैं, और जब सुख की गड़ी आती है, तो भगवान कोई न कोई संकेत जरूर देते हैं, अब की बार इस वीडियो के माध्यम से भगवान आप लोगों को संकेत दे रह हैं, कि आप लोगों के जीवन में कुछ बड़ा और कुछ बहत्रिण होने वाला है, मत्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे, कि जो लोग इस समय भौतिक सुक्सादनों की प्राप्ति करना चाते हैं, लोगों को भौतिक सुक्सादनों की प्राप्ति होंगे, नोकरी के में उन्नति का यूग बन रहा है और आपको बताना चाहेंगे कि आपको चारों और से धनलाव की प्राप्ति होंगी जिसकारण परिवार में हर सो उल्लास की इस्तितियां बने रहेंगे आपके समंदों में मदूरता आ सकते हैं और किसे विशेश समंदे के कारण की नए मिसाल को कायम कर सकते हैं ग्रोहों के चाल में परिवर्तन होने की वज़र से आप लोगों के जीवन में अनुकूल प्रधाभाव के प्राप्ति होंगे जिसका प्रभाव उनके जीवन में चात साब दिखाई दे रहा है मत्रों आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आ आप लोगों के कुंडली में इन जिनों खुसियां हैं खुसियां आने वाली हैं काम्यावी आपके कुंडली में आपके जीवर में दस्तक दे रही हैं। आप लोगों के जीवर में समस्त दुखों को दूर करने वाली हैं और खुसियां परदान करने वाली हैं। लोगों के करियर के छित्र में भी बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी। और विवाहित जातकों को विवाह का प्रस्ताव प्राप्त होगा। विवाह के मारग में आ रही सारी के सारी बाद हाएं। दूर होंगे। जो आप लोगों के सत्रू हैं, जो आप लोगों के विरूदी हैं, जो आप लोगों के जीवन में टांग अलाते हैं, या आप लोगों के बने बनाई कारी को बिगारना चाहते हैं, उन लोगों पर भी आप बिजय को हासिल कर सकते हैं, उन लोगों पर भी जीत हासिल कर सकोगे धन दोलत की प्राप्ति होंगी और भगवान भोलनेत की असीम कृपा आप लोगों पर होने वाली हैं जिनकी वज़े से आप जल्द ही माला माल होने वाले हैं और आपके कुंडली में यह यूग बहुती खास बना रहेगा आपके घर फिरिवार में सुक्षान्ति का वातावर आपको किसी प्रकार की कोई समस्याएं आ रहे हैं तो सारी की सारे समस्याओं से अब आपको चुलकारा मिल सकता है मित्रों आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आपको शुबर से जो भी आपके मुझ से निकली वहरिक्षाए जो भी आपके सपने हैं वह आपके शकारात मफ पूरे प्रिवार वाले आपके इज़त पर्थिश्टा में बुढ़ोत्तरी कर सकते हैं आपको बताना चाहेंगे कि आप समाज में अपनी अलक्ष भी अलग पहचान बनाने में काव्याब हासिल कर सकते हैं संपत्ति के कारों में शफलता की प्राप्ति होंगी, आप अपने दुस्मनों पर विविजय की प्राप्ति कर सकते हैं, कारेस्टल में भी पुदनती मिलने के संभावना बन रही हैं और आपको कुछ गंभीर विमारियों से भी मुक्ति मिल सकते हैं, नए दोस्त बनेगे जो आपके जीवन में तरक्ति और सुफलता पाने के लिए नए मार्ग हासिल करने में आपके साहता कर सकते हैं, कई दिनों से आपके तरक्ति में आरही रुकावटे दुरूंगी और आपको परिवार में सुक्सान्ति का माहौल देखने को मिल सकता है, आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने सभी कारे को घड़े के खड़े, बड़े बुजरुगों का असरुवाद लेकर बड़े बुजरुगों के असरुवाद से पैर सुकर ही आपको करना चाहिए, आपके जीवन में उनका काफी महत्पून रहेगा, जीवन साती के साथ आपके समन्द काफी पूरे होंगे, रचनात्मक कारिफी आपके पूरे होंगे, और कुछ बड़े कारिफी आपके सही समय पर होंगे, बित्रों आपको 72 पद्रवति की प्राप्ती हो सकते हैं, पारिवारिक समस्याओं का समधान होगा, पारिवारिक रुत्बा वड़ने बारा है, और आप वाली हैं मित्रों आप लोगों को बताना चाहेंगे कि भगवान भोलनात की किरफा के साथ साथ इस समेसी रहरी विस्नुजी की किरफा भी प्राप्त होंगे जिनकी वज़ा से आपको करियर में चार चांद लगने वाला है और एक बड़ा उच्छाल आने के संभावना बन रह हैं आपको कड़ी मेहनत और संगर से करना पड़ सकता है आपको परमोशन मिलने के परवल योग बन रहे हैं आपके सारी के सारी मनोकामनाएं पूरी होने वाली हैं मित्रों आपको अपने जीवन में कई बड़े पदलाव देखने को मिलेंगे कई पड़कार के फैसले भी आ तर से योग प्राप्त हो सकते हैं धन कमाने के बहतर मुके भी मिल सकते हैं आपको जीवन में हर एक प्रकार की सुक्सविधाओं के प्राप्ती होंगी मित्रों आपको समाज में चल रहे परिशानु का और समस्याओं का समधान करने का प्रियास कर सकते हैं मित्रों आपको ब खुशियां इतनी आएगी जितने की आप कभी कलपना भी नहीं किये होंगे आपको सेक्षिनिक कस्तर पर कारी करने के मुक्के भी प्राप्त होंगे विद्यार्थू को पढ़ाई में मन लगेगा और महत्पुन लोगों के साथ बातचीत कर सकते हैं विशार विमर्श से आपक फ्रिवार में आप कोई प्रिवार में आप न सम्मलित करें घर फ्रिवार के लोगों को बेपार में सम्मलित करोगे तो आपके भेद खुल सकता है आपका बात भी बात बढ़ सकता है तू तू में में बात भी बात बिलकुल ना करें तो आप लोगों को बताना चाहेंगे क इन दिनों आप किसी भी प्रकार की कोई भी महत्पून दिरने लेने से बचें, समय पर भोजन करने की कुशस करें, कानूनी मामलों को लिकर आपको इसमें कठनाया हो सकती है, बैपार बैवसाय संपत्ती को लिकर आपका विवाद हो सकता है, अगर आप नौकरी करते हैं, तो आपको प्रमोशन मिल सकता है, प्रिवार से जुड़ी कई मामलों में आपको सफलता मिल सकती हैं, आपके पिता के स्वास्त में काफी महत्पून घटनाएं होगी और आपके पिता के स्वास्त में काफी प्रिवर्दत होगा, बच्चों के साथ मिलंचार वेहवार करने की आपके जीवन में कई प्रकार के वदलाव एक साथ होने वाला है, जिनकी वज़ा से आप बहुती प्रभावित रहेंगे, बहुती उसाहित रहेंगे और कफी कुछनमा बातावरण भी आप लोगों के जीवन में बना रहने वाला है। मित्रों इस्वा में कोई भी ऐसा निर्दें बिलकुल न लें जो आपके भविस्चे में निंदा दायक रहेगा या भविस्चे में आपकी परिशानी को उत्मन न कर सकता है। न करें नहीं तो आपके लेने के देने भी पर सकते हैं। इसलिए आप लोगों से हटकर भीड से हटकर अपनी एक अलग चवी अलग पहचान बनाने का अवस्चे प्रियास करें। जिस खुसकवरी का इंतिजार कर रहे थे जो आपको चाहिए था वह अब आपको सुवता ही मिलने वाला है और आप काफे प्रसन भी रहने वाले हैं। आप एक एक सुब समाचारों की प्राप्ती करोगे जो भी आपने लिख लखा है या जो भी आपने प्राप्त करना चाहा है वह सारी के सारी बातें, सारी के सारी योजनाएं आपके सफल होने वाले हैं। और भगवान सुरी अरी विस्णुजी के क्रपा से आपको प्दूनति की प्राप्ती भी अवस्य होंगी और कारिश्यत्र में लाव की प्राप्ती भी होने वाले हैं। मत्रों आप बात बात पर रोना प्रारंब कर देते हैं जो आप के लिए बहुती निंदनिय है इसलिए आप रोने के कोशच बिलकुल न करें आप रोएं तो बस भगवान की प्राप्ति के लिए भगवान स्रीहरी विश्णु जी आप लोगों पर प्रसंद रहेंगे और भग स्रीहरी विश्णु जी के क्रिफा भी आप लोगों को मिलेंगी समस्त देवी देविताओं का अस्रिवाद आपके कुंडली में बनना रहेगा जिनकी वज़ा से आप बहुत ही प्रभावित होंगे बहुत ही खुश रहेंगे और अपने एक्षाओं को पूर्ण कर सकोगे आपके जीवन में आपके सारे एक्षाओं सारे मनुकामनाय पूर्ण होंगे नत्रों इस समय आप लोगों को करिये से जुड़ा कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं और यह फैसला आपके लिए काफी उप्योगी और काफी जादा प्रभावित करने वाला रहेगा इस समय आप अपने जीवन में लाव कमाने के नए मौके तो प्राप्त करोगे और ठन कमाने का नया चरίαा भी मिलेगा लेकिन आपको किसी भी पिचोलीय से और कोई ऐसा सक्स से वजना होगा जो आपके पैसे को लूट सकता है या आपके पैसे को बरबाद कर सकता है तो ऐसे में उन साथ छल कर सकते हैं, यह जुआप को आपके जीवन में मुसीवितों में टाल सकते हैं, इसलिए छलिया लोगों से आपको बचने का फ्रियास करना होगा, इस समय आपको अपने जीवन में कुछ कठोर महनत करके, कुछ बहत्रिन सफलता की प्रापति करने होगी, आपके द्वा आपको बताना चाहेंगे कि आप इस समय प्रभावित हो रहे हैं उन लोगों से जो आपके लिए उपयोगी नहीं हैं या जो उपयोगी भी हैं और वो आपको जीवन में मुसीवतों में डालने का प्रियास कर रहे हैं। उन रिष्टेदारों से आप सावधान रहें जो दू मुहा काम करते हैं। अर्थात जो आपके मुँपर आपके बड़ाई और आपके पीट पीछे आपके बुराई करते हों उन लोगों से आपको सतरक रहने की हावस्था करता होंगे। क्योंकि ऐसे लोग ना आपके होते हैं न किसी और के वह सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा देखते हैं। और ऐसे अपने फायदे देखने वाले और दिखाने वाले लोगों से आपको भी सेश तोर पर शावधान रहना होगा। नहीं तो आप भी एक दिन मुश्किल में पड़ोगे और ये लोग आपका भी फायदा उठा रहे होंगे। का मुख भी प्राफत होगा। ऑज की इस वीडियो में बस इतना ही।